आज की सबसे बड़ी और ब्रेकिंग अपडेट दोस्तों आ चुकी है, तो यदि आप भी कुवैत में रहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ इंडियन एम्बेसी और Kuwait Embassy में क्या-क्या बात हुई और भी बहुत से कोई अच्छी जानकारी मैं देने वाला हूँ। तो दोस्तों ये वीडियो को पूरा देखिएगा। तो सबसे पहली खबर दोस्तों जो आ रही है, आपको मैं बता दूँ, कुवैत के राजदूत जैस अल अल नैम रविवार को कहा कि कुवैत और भारत के बीच जो ऐतिहासिक संबंध है, उन दोनों संबंध को बीच में अभी हम आकांक्षा रखते हैं और राजनीतिक और आर्थिक जो भी विकास है उनमें हम सहयोग करते हैं। अभी हम आपको बता देते हैं कि कुवैत में जो अल नैम है, उन्होंने प्रेस विज्ञापन में कहा कि कुवैत और भारत के बीच अभी जो भी संबंध है और जो कोविड नाइन्टीन को लेकर लड़ाई चल रही है, इसके बारे में और सहमति जताई गई है। कुवैत के अल नैम ने कहा है कि कुवैत और भारत के इस साल पहली तिमाही में यानी दो से चार महीने के बाद एक बैठक हो सकती है और उनमें बैठक बैठक में बताया जा रहा है बहुत सारी अच्छी बातें होंगी और बहुत सारे दोनों में सहमति जताई जाएगी और कुछ कारोबार को लेकर बात होगी। तो दोस्तों आप यदि वहाँ पे काम करते हैं, वर्कर हैं, तो आपके लिए काफ़ी अच्छी खबर आने वाली है। अगली दोस्तों वहाँ जो खबर आ रही है, वहाँ पे कुवैत में कुछ शहरों में वहाँ दुकानों को और वकाला को लगातार वहाँ पे सील किया जा रहा है। सील करने का कारण ये है कि वहाँ पे जितने भी दुकान है, वकाला है, सभी प्रोडक्ट के सामानों से कीमत ज़्यादा ले रहे हैं, जिस पे वहाँ पे कंप्लेन किया जा रहा है। कंप्लेन करने के दौरान जांच पड़ताल हो रही है। जांच पड़ताल के दौरान यदि किसी को यदि वहाँ पे दोषी पाया जाता है तो दुकान को सील किया जाता है, उन पर कार्रवाई भी की जा रही है। यदि साथियों यदि आपके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है तो आपको दोस्तों मैं बता दूं, वहाँ पे एक नंबर जारी किया गया है इस कर्फ्यू के दौरान, लॉकडाउन के दौरान, जिस पे आप कॉल करके कंप्लेन कर सकते हैं। तो दोस्तों वो नंबर है one three five, one three five पे आप कॉल करके यदि आपके कोई भी सामान का पैसा ज़्यादा ले रहा है तो उसे आप कॉल कर सकते हैं और उसे कंप्लेन कर सकते हैं। अब जो दोस्तों मैं बताने वाला हूँ संक्रमित लोगों की संख्या क्या है, कितनी लोगों की वहाँ डेथ हुई, सारा कुछ आपको मैं बताऊंगा। तो दोस्तों आपको बता दूं, वहाँ पे कल दो लोगों की डेथ हो चुकी है, जिसमें से एक कुवैती है और एक इंडियन है। जो कुवैती की उम्र था तिरपन साल और जो इंडियन है उनका उम्र था चौवन साल, तो दोनों की डेथ हो चुकी है। अब डेथ की संख्या वहाँ पे कुल मिला के वहाँ पे टोटल लोगों की बाईस हो चुकी है। तो नए जो केस वहाँ पे इंडिया के आए वहाँ इकसठ है, बांग्लादेशी तेरह, इजिप्टियन जो है छब्बीस है और पाकिस्तानी वहाँ पाँच है और कुवैती भी कुछ लोग वहाँ पे संक्रमित पाए गए हैं। तो दोस्तों ये कुछ अपडेट थी जो कुवैत से आ रही थी। आपको वीडियो कैसी लगी हमें Comment करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पे।